हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज इस वीडियो के बारे में आपको कुछ भी रिपेयर करके नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। आज सिर्फ CRT TV repairing करने का आ, कुछ टिप्स आपको साथ शेयर करूंगा। आ, मैं 20 साल का आसपास ये इलेक्ट्रॉनिक्स काम कर रहा हूँ, CRT TV का रिपेयर कर रहा हूँ। तो इसलिए मैं मुझे को बहुत कुछ नॉलेज मिल मिला है काम करने का समय, तो कुछ नॉलेज आपको साथ शेयर करूँगा। तो इसलिए दोस्तों ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, न्यू टेक्नीशियन को बहुत काम आएगा ये वीडियो, ठीक है। एक्चुअली दोस्तों CRT TV जो पीसीबी होता है, जो किट होता है, ये जो किट आप देख रहे हो, अलग-अलग टीवी के अंदर अलग-अलग किट देखा जाता है। एक्चुअली जो ब्रांडेड कंपनी का टीवी होता है वो सभी टीवी कंपनी का किट अलग होता है, ठीक है। लेकिन उसका जो थियोरी होता है सेम ही होता है, ठीक है। और जो अलग-अलग नाम से जो टीवी देखा जाता है मार्केट पर, जो वेराइटीज़ नाम देखा जाता है अलग-अलग, उसी के अंदर चाइना किट देखा जाता है, ठीक है। जिस किट का जो आईसी यूज़ होता है, तीन चार टाइप का आईसी यूज़ होता है, double eight seven three, double eight nine one, double eight nine five, इस तरह आईसी यूज़ होता है। लेकिन वो इस तरह जो प्रोसेसर आईसी होता है ये सेम ही काम करता है, ठीक है। तो दोस्तों सभी चैसिस का जो सेक्शन होता है, सेक्शन सभी सेम ही है, ठीक है। तो आइए कुछ नॉर्मल सा ट्रिक आपको बताऊंगा इस वीडियो में, आप शुरू से लास्ट तक देखिए, क्योंकि आपका पास कोई भी टीवी प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए जब आएगा तो आप फर्स्ट उसका जो प्रॉब्लम है, ठीक है, अच्छा करके देख लीजिए, ठीक है। देखने के बाद आप आइडेंटिफाई करें कि वो जो पार्ट्स, वो जो प्रॉब्लम है वो कौन सेक्शन का प्रॉब्लम है, ठीक है। या आप अच्छा करके समझने की कोशिश कीजिए कि वो कौन सेक्शन का फॉल्ट है, ठीक है। और उसके बाद पीसीबी ओपन करने का बाद पीसीबी का अंदर जो वायरिंग होता है, सब जो वायरिंग होता है, ये सब अच्छा करके एक बार देख लीजिए। और देखने के बाद पीसीबी का जो पार्ट्स होता है, मेनली जो ये कैपेसिटर आप देख रहे हो, को-, कोई भी पार्ट्स टूटा फूटा है कि नहीं है, कोई भी पार्ट्स का टांग टूट गया है कि नहीं है, ये आप अच्छा करके देख लीजिए, ठीक है। ये देखने का साथ साथ आपको 50% काम हो जाता है, ठीक है। अधिकतर कुछ भी पार्ट्स फटा फूटा देखा जाता है तो आप चेंज करके लगा दीजिए, तो अधिक टाइम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, ठीक है।
और उसका बाद जो किट जो पीसीबी सब कुछ ओके दिखा जाता है और देखा जाने के बाद तब भी वो किट का और टीवी का प्रॉब्लम है, तो इसका बाद आपको वो प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए आपको वोल्टेज ज्ञान नॉलेज वोल्टेज नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए मेरे चैनल पर बहुत टाइप का ऊपर वीडियो मैं बना के रखा है, वोल्टेज नॉलेज नॉलेज का साथ बहुत वीडियो बना के रखा है, ठीक है। तो इसीलिए मैं मेरा चैनल का अलग अलग play list बना के रखा है, ठीक है। अलग अलग play list आप प्ले कर सकते हो। प्ले आप play list पर जाके आप सोनी, सैमसंग, वीडियोकॉन, इस तरह आप अलग अलग कंपनी का play list check कर सकते हो। चाइना किट का play list आप चेक कर सकते हो और अलग अलग टाइप का कंपनी का जो किट होता है वो भी मैं अलग अलग play list बना के रखा है, आप वो play list check करके video dekh sakte ho, ठीक है। और दोस्तों आइए मैं आपको कुछ ट्रिक दिखाता हूँ। देखिए ये पीसीबी मेरा पास रिपेयर करने के लिए आया है और आप देख सकते हो आ, बहुत ये पीसीबी पर काम देखा जाता है। आप देख सकते हो ये वर्टिकल सेक्शन है और ये पावर सेक्शन है, ये ऊपर से ही बहुत पार्ट्स देखा जाता है और इसका जो फॉयल लाइन बहुत टूट गया है, इसलिए इस तरह इसको वायरिंग किया है कोई भी एक टेक्नीशियन, ठीक है। और ऊपर से आप देख सकते हो आ, नया कैपेसिटर आप देख सकते हो ये लगाया और इसका पावर ट्रांजिस्टर भी नहीं है, ठीक है। तो और ये जम्पर टम्पर ये सब कुछ डंप और सल्फर के बजाय फॉल्ट हो गया। तो एक्चुअली इस तरह पीसीबी न्यू टेक्नीशियन का पास आएगा तो आप ये पीसीबी को छोड़ दीजिए। आपको सीधा साधा बात बताता हूँ कि इस तरह पीसीबी अब रिपेयर करके जाएगा तो आपका बहुत टाइम बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो तब भी आप कर सकते हो, आपका वोल्टेज नॉलेज है तो और पार्ट्स का नॉलेज है तो देखा जाएगा कि कुछ भी एक पार्ट्स नहीं है तो मान लो यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर नहीं है, यहाँ पर आप कौन सा नंबर का ट्रांजिस्टर लगाएगा, तो इसके ऊपर आपका नॉलेज है तो आप कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों मैं और एक अलग वीडियो बना कर रखा है कि कुछ भी टीवी का पार्ट्स कुछ कौन पोजीशन पर कौन पार्ट्स देखा जाता है, ठीक है। और इसका ऊपर मार्केट पर सर्किट बुक मिलता है, ठीक है। जो सर्किट बुक मेरा पास है, दो एक सर्किट बुक का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देख के रखा है, आप वो चेक कर सकते हो, जो अमेजन लिंक है, ठीक है। तो ठीक है, आज कुछ नॉर्मल फॉल्ट आपको डिस्कस करूंगा, ठीक है। मान लो ये एक पीसीबी है, कुछ भी पीसीबी हो सकता है।
आ, कुछ दिन आ, पहले दो तीन कमेंट आया है कि ये जो फ्यूज़ होता है crt tv का आ, किट का जो फ्यूज़ होता है, आप देख सकते हो यहाँ पर फ्यूज़ है, ठीक है, ये फ्यूज़ है। तो एक्चुअली फ्यूज़ जब काट जाता है, ये फ्यूज़ जब काट जाता है, ठीक है, ये काट जाने का बहुत रीज़न होता है और ये मेनली पावर सेक्शन फॉल्ट होने के लिए फ्यूज़ काट जाता है, ठीक है। तो ये फ्यूज़ काट जाने के बाद आप एक नया फ्यूज़ लगाने के बाद साथ साथ लाइन देगा तब भी वो काट जाने का चांस होता है, ठीक है, क्योंकि पावर सेक्शन शॉर्ट होने के लिए अधिकतर फ्यूज काट जाता है। तो इसी के ऊपर मेरे चैनल पर क्लियर दो तीन video है, वो कौन कौन पार्ट शॉर्ट होने के लिए फ्यूज काट जाता है और किस तरह वो चेक किया जाता है, ठीक है, आप वो video dekh shakte ho, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं लिंक दे देगा, ठीक है। और एक दोस्त ने कमेंट किया है कि दोस्त ये जो डिगसिंग का जो पॉइंट है, ठीक है, आप देख सकते हो ये डिगसिंग पीटीसी का पास, ये डिगसिंग कॉइल का जो पॉइंट है, ये डिगसिंग कॉइल लगाने का बाद किट पर लाइन देने का साथ साथ फ्यूज काट जाता है, तो इसका रीज़न क्या है, ये एक दोस्त कमेंट किया है। तो एक्चुअली क्या होता है, कभी-कभी ये पीटीसी काम नहीं करेगा, जब जब ये पीटीसी काम नहीं करेगा तो डायरेक्ट एसी लाइन यहाँ पर इनपुट होने के बाद जब कॉइल पर जाएगा तो उसी का एक रीज़न होता है ये फ्यूज काट जाने के लिए, ठीक है। तो तो इसलिए ये पीटीसी का एक नया लगाना पड़ता है, ठीक है। और न्यू पीटीसी लगाने का बाद तब भी डिगसिंग कॉइल कनेक्शन देने के बाद, लाइन देने के बाद जब ये फ्यूज काट जाता है, और एक जो रीज़न होता है, मार्केट पर कुछ लोकल पीटीसी आता है, आया, आया है, ठीक है। मार्केट पर ये पीटीसी खूब सस्ता वाला पीटीसी आया है, वो पीटीसी लगाने का बाद भी फॉल्ट होता है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिए। और एक जो रीज़न होता है, जब ये फ्यूज अब लगाएगा, लगाने के बाद आप कितना एम्पेयर का फ्यूज लगाएगा इसका ऊपर सबका नॉलेज नहीं है, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पर थ्री एम्पेयर का फ्यूज़ यूज़ होता है कलर टीवी के अंदर, ठीक है। आप फाइव एम्पेयर तक फ्यूज यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपका पास फ्यूज़ नहीं है तो क्या करेगा, ठीक है, तो क्या करेगा, तो मैं क्या करता हूँ, देख सकते हो ये जो वायर होता है आपके पास, तो सबका पास ये वायर होता है, तो ये वायर का आप अच्छा करके ये छील लीजिए, ठीक है। ये छीलने के बाद यहाँ पर देखिए सरू सरू जो वायर होता है, ठीक है, ये जो सरू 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 वाला वायर होता है, यहाँ से दो वायर आप ले लीजिए, ठीक है, दो वायर ले लीजिए, दो वायर, ये दो वायर लेने के बाद आप इस तरह ये फ्यूज पर कनेक्शन कर सकते हो, ठीक है। दो वायर लेने के लेने के बाद कनेक्शन करेगा तो ये थ्री एम्पेयर का आसपास ये फ्यूज का फ्यूज हो जाता है, ठीक है, ये ये नहीं काटेगा। और जब आप ये एक वायर आप कनेक्शन करेगा, एक वायर जब आप कनेक्शन करेगा तो देखा जाता है कि कभी कभी स्टार्टिंग का समय, ठीक है, वो डिगसिंग कॉइल लोड देने का साथ साथ लोड लेता है, तो इसीलिए वो फ्यूज काट जाता है कभी कभी, ठीक है। तो अब दो वायर, आप तीनों वायर भी कनेक्शन कर सकते हो। तीनों वायर कनेक्शन करने का बाद वो फाइव एम्पेयर का आसपास हो जाता है, ठीक है। ये आप ध्यान दीजिए, ये तो नंबर वन ट्रिक है, आप कर सकते हो। अधिकतर समय देखा जाता है कि जो E S T supply resistance ये काट जाता है। तो दोस्तों आपका पास ये जो लो वैल्यू का resistance one ohms, two point two ohms, three point three ohms, कुछ भी रेजिस्टेंस आप यूज़ कर सकते हो। तो आपका पास वो रेजिस्टेंस नहीं है तो आप डायरेक्ट ही जंपर कर सकते हो, क्योंकि अधिक सेट पर ये जंपर भी दिखा जाता है, ठीक है, ओके। और ये रेजिस्टेंस चेंज करने का समय आप ये काट जाएगा तो आप ज़रूर इसका आउटपुट सेक्शन, आउटपुट ट्रांजिस्टर एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि आउटपुट ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने के लिए ये रेजिस्टेंस अधिकतर काट जाता है, ठीक है। तो दोस्तों मान लो आपका पास आप बहुत ढूंढने का बाद कुछ भी सेट का ई एस टी फॉल्ट निकाला, ठीक है, तो आपका पास वो सेम ई एस टी नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है। जो ई एस टी होता है आपका पास सेम नंबर की ई एस टी नहीं है, आपको क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों मेरा चैनल पर ई एस टी सब्सटीट्यूट का ऊपर एक वीडियो बना के रखा है, ठीक है। कुछ भी ई एस टी हो सकता है, कोई भी टीवी हो सकता है, तो वीडियो आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उसका भी लिंक मैं दे देगा, ठीक है। और दोस्तों ओनली एलजी का ऊपर, एलजी कुछ भी पीसीबी हो सकता है एलजी का, ठीक है, एलजी का कुछ भी टाइप का पीसीबी हो सकता है, ठीक है। और वो एलजी का ई एस टी आप कैसे पता करें कौन पीसीबी के अंदर कौन ई एस टी होता है, उसका ऊपर मेरे चैनल पर अलग से वीडियो है, वो भी आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देख के रखा है, ठीक है। तो दोस्तों उसका बाद आपका पास आ, आ, जो ई एस टी आपका पास पीसी पर देखा कि वो ई एस टी का नंबर मेरा वीडियो पर नहीं है, ठीक है, और तो आपको क्या करेगा, तो अब देखो डरने का कोई बात नहीं है। अब वो पीसीबी का जो ई एस टी होता है, आप ई एस टी को ओपन कीजिए, ठीक है, ई एस टी को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद इसका जो पिन फंक्शन होता है, ठीक है, ये पिन फंक्शन आप काउंट कीजिए, ठीक है। इधर से आपको गिनती करना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है, इस तरह आप गिनती करेगा। गिनती करने के बाद आप ये ई एस टी को ओपन करने के बाद कौन पिन का साथ कौन पिन कनेक्ट है, ठीक है, ये आप नोट कर लीजिए। नोट करने का बाद आ, मुझे को कमेंट कीजिए, मैं आपको आंसर देने का कोशिश करूँगा, ठीक है। और उसका बाद तब भी आपको डरने का कोई बात नहीं है, क्योंकि आप वो ई एस टी डायरेक्ट पीसीबी से ओपन करने के बाद आपका लोकल शॉप पर जाइए और शॉप वाला को और दुकानदार जो होता है उसका आप ये ई एस टी दे दीजिए। और बात है ये ये टीवी का ई एस टी है और वो टीवी का जो आईसी है, ये जो प्रोसेसर आईसी, ये नंबर आप नोट करके लीजिए, ठीक है। नोट करने के बाद आप शॉप वाला को, दुकानदार को बताइए, वो आपको ई एस टी दे देगा, ठीक है, क्योंकि उसका नॉलेज बहुत है। और उसका बाद सेम जो सिस्टम होता है, जो कुछ भी सेट हो सकता है, उसका प्रोसेसर आईसी का नंबर जो होता है आपका पास नहीं है सेम नंबर और सेम नंबर मिलता नहीं है, तो आप शॉप वाला को बताइए कि आप वो आईसी का सब्सटीट्यूट नंबर आप दे दीजिए, तो आपको सब्सटीट्यूट नंबर दुकानदारी आपको दे देगा, ठीक है। मैं मुझे भी काम करने का समय बहुत इस टाइप पार्ट्स देखा देखता हूँ कि आ, मेरा सब्सटीट्यूट नंबर भी मुझे को मालूम नहीं है, तो मैं शॉप वाला को मैं पूछता हूँ तो वो सब्सटीट्यूट नंबर दे देता है, ठीक है दोस्तों। तो और क्या बताऊँगा आपको दोस्तों, ठीक है। आ, और कुछ भी पीसीबी हो सकता है, उसका जो अलग अलग सेक्शन होता है, ठीक है। ये मान लो ये एक पावर सेक्शन है, ये वर्टिकल सेक्शन है, ये साउंड सेक्शन है, और ये ट्यूनर सेक्शन है जो IF section होता है, और ये जो प्रोसेसर आईसी, ये प्रोसेसर आईसी, ये बहुत कुछ सेक्शन को ये सिग्नल देता है, ठीक है। तो इस तरह जो अलग अलग सेक्शन होता है, इसका ऊपर डिटेल में दो तीन वीडियो बना के रखा है, आप चैनल serch karke भी आप देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आपको क्या बताऊंगा, आपका पास आ, आ, और आ, बहुत क्वेश्चन है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हो। और मैं एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप बनाया, आ, आप वो टेलीग्राम ग्रुप पर आ सकते हो। वहाँ पर बहुत मेंबर अभी तक ज्वाइन हुआ है और वहाँ पर आके अपना अपना प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हो। कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम के बारे में, आपका अपना प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हो वो टेलीग्राम ग्रुप पर। तो वो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देख के रखा है, ठीक है दोस्तों। फर्स्ट आप टेलीग्राम को एक बार इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से और उसका बाद वो लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। सब कुछ फ्री में, आ, कुछ भी पैसा देने आपको आ, मुझे को दे, नहीं देना पड़ेगा, तो ठीक है। तो असली और दोस्तों एक बात, आ, ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ये चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ भी पैसा देने का ज़रूरत नहीं है। और वीडियो अच्छे लगे तो आ, ये वीडियो को एक लाइक कर सकते हो और आप डिसलाइक भी कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। Thank you ये वीडियो पूरा देखने के लिए।